हेलो गाइज वेल्कम बैक टो माई चैनल आज की रेस्पी है चिकन यखनी तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेर प्लीज सब्सक्राइब करें तो सबसे पहले मैंने लिया है मसाले जिसमें दनिया, जीरा, छोटी इलाइची और दाल चीनी है इनको हमने बुन के पीस लेना है फिर मैंने लिए है दही दही मैंने लिए है टू केजी इसमें हम एक डालेंगे और उसको अच्छे से फेंट ना है आप चाहे तो ग्राइंडर में भी इसको अच्छे से फेंट सकते हो ग्राइंडर में डालके बैस्ट रहता है तो एक साइट से हम क्या करेंगे थोड़ा ओइल लेंगे और जो हमने मैरिनेट करने के लिए चिकन रखा था वो फ्राइ करेंगे अब ये ओइल अच्छे से गरम हो चुका है तो अब हम चिकन फ्राइ कर लेते हैं मैंने काटे हैं थोड़ी से प्याज और लिया है थोड़ा सा लेस्ट ये दिखो ग्राइंडर में मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है जो अंडा डाला था वो अच्छे से इसमें मिक्स हो गया है जो खड़े मसाले मैंने बुने थे उसको थोड़ा दर दर पीसना है इसलिए मैंने ग्राइंडर में नहीं पीसा तो थोड़ा मुझे दर दर पीसना था ये चिकन फ्राइ हो रहा है चिकन में मैंने फूड कलर डाला था आप चाहे तो इससे स्किप कर सकते हो फूड कलर को लेकिन मैंने डाल दिया था उसके बाद हम दूसरे बतन में दही को डालेंगे और इसको तब तक चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छे से उबल न जाए इसको continuously अपने चलाना है अगर आपने छोड़ दिया तो ये दूद जो है फट जाएगा दही फट जाएगी तो इसके उबाल आने तक आपने चलाते रहना है और फुल और एक साइड से मैं जो प्यास भी फ्राइग कर रही थी ये दिखो अच्छे से उबल गया है अब ये दही फटेगी नहीं तो कि इसको कैसे ठीक करें उसके बाद जाएगा इस में घरम मसाला जो हमने पीसा था और इसको अच्छे से मिक्स करना है और पांच मिनर तक इसको उबलने देना है अच्छे से फिर हम लेंगे सूखी हुई कस्तूरी मेथी और थोड़ा सा पुदीना वो हम अब इसमें डाल देंगे और जो हमने फ्राइ किये थे प्यास उसको हम ग्राइंड करके इस लेंगे ग्राइंडर में पांच मिनिट के बाद अब हम इसमें जो प्यास हैं वो डाल देंगे प्यास डालती है अब ब्लेस्वन भी डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे मिक्स करेंगे पांच मिनिट चलाने के बाद अब जाएगा फ्राइ चिकन इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करना है मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा पॉडर और तेल जो हम देना है बिल्कुल लो फ्लेम पे अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब